मुवी के स्टार्ट में हमें दो भाईयों को दिखाया जाता है जिन मेंसे छोड़े का नाम नेथन था जिसको प्यार से नेट कहा करते थे वो दोनों भाई चोरे छुपकर एक म्यूसियम में जाते हैं और वहाँ जाकर एक मैप चुराने के कोशिश करते हैं पर तब भी वहाँ पर तो पुरिस ऑफिसर आ जाती हैं और वो उन दोनों भाईयों को पकड़ कर एक औरफन अाॉस में ले जाते हैं दरासल इन दोनों के पैर España नहीं थे और वो दोनों शुरू से ही औरफन में रहा करते थे और नेट के बड़े भाई ने इस मैप को चुलाने की बहुत बार कोशिश की थी क्योंकि नेट और उसका भाई पारिट्स की खांदान से बिलॉंग करते थे और वो जो मैप था उसमें बहुत बड़े खजाने का राज चुपा हुआ था अब उस और्फन हाउस की सिस्टर पुलिस ऑफिसर से ये कहती है कि नेट अभी चोटा है आप लोग इसके बड़े भाई को लेकर चा सकते हैं क्योंकि वो बार बार मना करने के बावाजूद भी चोरी किया करता था बट यहाँ पर नेट का बड़ा भाई खुद को पुलिस के हवाले नहीं करना चाहता था इसलिए अब वो यहाँ से भागने का डिसाइड करता है अब वो अपने जमान को पैक करने के बहाने अपने रूम में चाता है नेट अपने बड़े भाई से कहता है कि मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता यहाँ पर नेट का बड़ा भाई उसको एक लॉकिट लाइटर और एक लेटर देता है और यह कहे कर वहाँ से चला जाता है कि मैं वापिस जरूर आऊंगा अब नेट अपने बड़े भाई के चाने के बाद जब वो लेटर ओपन करता है और उस पर लाइटर के रोशनी डालता है तो उसको एक मेसेज मिलता है उस लेटर में ये लिखा था कि याद रुकना हम लोग पायरिट्स फैमली से बिलॉंग करते हैं और हम लोग ज़रूर मिलेंगे इसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें 15 साल बाद का सीन दिखा जाता है हम नेट को देखते हैं जो अब बड़ा हो किया था और वो एक बार में काम क्या करता था और साथ ही छोटी मोडी चोरी भी क्या करता था जब एक नेट अपने बार में काम कर रहा था तो उसके पास विक्टर नाम का एक आतमी आता है वो उसे कहता है कि मैं तुम्हें और तुम्हारे भाई को जानता हूँ वो बताता है कि कुछ टाइम पहले मिलकर हम काम क्या करते थे लेकिन नेट को इस बारे में जानने में कोई भी दिज़स्मी नहीं थी वो विक्टर से वहां से जाने का कहता है मगर Victor चाते जाते उसके लिए एक कार्ट छोड़ कर जाता है उस कार्ट में Victor का एट्रिस लिखा हुआ था नेक्सेन में हम देखते हैं कि नेट Victor के घर पर चला जाता है वो उसके घर में जा कर वो ही मैप देखता है जो कई साल पहले उसने और उसके भाई ने चुराने की कोशिश की थी तो तब वहां पर विक्टर भी आ जाता है विक्टर कहता है कि अगर तुमने पहले ही आना था तो मुझे तब इपता देते यहाँ पर नेट विक्टर से कहता है कि ये तो वही मैप है जिसको ढूनने के लिए कई लोगों ने बहुत ज़ादा मेहनत की और ये एक हजाने का नक्षा है और इस मैप के रास्ते पर जाकर बहुत ज़ादा लोगों ने अपने जान दे दी और उन्हें कुछ भी हासिल नहीं हुआ और ये एक पकवास स्टोरी थी विक्टर नेट से कहता है ये कोई पकवास स्टोरी नहीं है और मैं जानता हूँ तुम्हें और तुम्हारे भाई को इस मैप के बारे में काफी ज़ादा इंफॉर्मेशन है फिर इसके बाद विक्टर वहाँ पर नेट को एक बुक दिखाता है उस बुक में वो एक शिप की तस्वीर दिखाता है ये शिप कोई आम शिप नहीं है बलके ये कोई बहुत ही पुरानी शिप है और इसकी कीमत 500 करोड है और तो और उस शिप में बहुत ज़दा खजाना भी छुपा हुआ है जिसको 18 लोगों ने मिलकर वहाँ पर चुपाया था और जब नेट को इस खजाने के बारे में इतनी जादा इंफॉर्मेशन थी तो विक्टर उसको कैसे जाने दे सकता था और अब वो उसे अपने साथ काम करने की ओफर करता है लेकिन नेट उसकी ओफ करने के लिए एक्री हो जाता है अगली सुबा हम देखते हैं नेट विक्टर को एक क्रॉस का साइन दिखाता है वो कहता है कि यह कोई क्रॉस का साइन नहीं है बलकि उस खजाने तक पहुचने की चाबी है जिस पर विक्टर कहता है कि इसमें से एक चाबी तो मेरे पास है औ और जल्दी हमें उस चाबी को वहां से चुराना होगा। अब विक्टर उस कंपनी में चागर उस चाबी को चुरा लेता है। उस चाबी को चुरा कर जब वहां से आ रहा था। तब यह वहां पर एक लड़की आती है जिसका नाम ब्रैट था। और वो विक्टर के गले पर नाइफ रखकर कहती है कि ये चाबी मुझे दे दो और ये सब कुछ वो अपने बॉस के कहने पर कर रही थी और ये लड़की विक्टर की पुरानी दुश्मन पी थी अब जब वो दोनों उस चाबी के लिए फाइट करी रहे थे तब ही वहाँ पर फ्रेजर नाम की एक लड़की मिलती है फ्रेजर विक्टर को पहले से ही जानती थी मगर वो नेट को नहीं जानती थी फ्रेजर विक्टर से पूछती है कि ये कौन है तो विक्टर फ्रेजर से कहता है कि ये तो मेरा पुराना दोस्त है यहाँ पर नेट को पता चलता है वो जब वो दोनों आपस में बहस करी रहे होते हैं तब ही वहां से फ्रेजर वो चाबी लेकर वहां से भाग जाती है। नेट फ्रेजर के पीछे भाग रहा था और फ्रेजर आगे आगे थी। फ्रेजर अपनी कार में बैट कर वहां से निकलने की कोशिश करती है मगर नेट उसकी कारी के आगे आ जाता है तो वहां पर विक्टर भी आ जाता है वो फ्रेजर से कहता है कि अगर तुमें सारा खजाना चाहिए तो ले लो मगर ये तुम नहीं जानती कि ये चाबी कहां और किस वक्त लगेगी और इन सब के बारे में सिर्फ नेट को ही पता है ये बात सुनने के बाद फ्रेजर उन दोनों के साथ काम करने के लिए तयार हो जाती है नेट उन लोगों को बताता है कि बहुत सालों पहले उन अठारा लोगों ने उस खजाने को चर्च में छुपाया था अब वो तीनों चर्च में पहुँचाते हैं वहाँ पर पहुँचने के बाद नेट अपने भाई के दिये हुए कार्ड्स को पढ़ने लगता है जिससे उसे ये बात कन्फरम हो जाती है कि वो सही लोकेशन पर है अब वो तीनों चोरी छुपकर चर्च के बेस्मेंट में पहुँचाते हैं वहाँ पर उनको चाबी लगाने के जगा भी मिल जाती है वो चाबी की जगा एक स्टैचू के नीचे थी अब यहाँ पर इनको ये बात नहीं पता थी कि चाबी को कि साइट पर खुमाना है विक्टर बुक में पड़ता है और कहता है कि दोरों चाबियों को क्लॉक वाइस घुमाना है ऐसा करते ही उस स्टैचू में से कुछ एरोस निकलने लगते हैं मगर उन तीनों में से किसी को भी कोई नुकसाद नहीं होता इसके बाद दुपारा से रिस्क लेते हुए नेट और फ्रेजर चाबियों को एंटी कलॉक वाइस खुमाते हैं जिसके बाद स्टैचू के पीछे से रास्ता निकलाता है वो रास्ता एक कुफा से होकर जा रहा था फिर नेट यहां पर विक्टर से कहता है कि हमें इस रास्ते से गुजर कर एक रास्ते से नहीं बलके दो अलग-अलग रास्तों से जाना होगा वो कहता है कि मैं और फ्रेजर एक रास्ते से जाएंगी और तुम अलग रास्ते से जाना इसके बाद नेट और विक्टर अपने फॉन को GPS के साथ कनेक्ट कर लेते हैं अब नेट और फ्रेजर एक रास्ते से जाते हैं जबके विक्टर दूसरे रास्ते से जाता है उस कुफा के रास्ते से चाते जाते नेट और फ्रेजर एक बार में पहुँचाते है वहाँ पर एक और सीखर्ट रास्ता था जिसके बारे में कोई भी नहीं जानता था वो लोग उस रास्ते पर जाते इस से पहले वहाँ पर कुछ लोग उन पर अटैक कर देते है नेट वहाँ पर उस आत्मी को रोपने के लिए फाइट करता है और फ्रेजर उस रास्ते को ओपन करने की कोशिश करती है उस दर्वासे की ओपन होते ही नेट और फ्रेजर उस रास्ते से फाग चाते हैं अंदर जाने के बाद अपन लोगों को तीसरा दर्वासा नजर आता है जो उसी क्रॉस वाली चापी से खुल सकता था फ्रेजर उस दर्वाजे को खोलने की जैसे ही कोशिश करती है तो वहाँ पर पानी भरना शुरू हो जाता है क्योंकि उस दर्वाजे को खोलने के लिए दूसरे तरवाजे पर चाबी लगा कर पहले उसे खोलना होगा जिसको विक्टर ही खोल सकता था विक्टर दूसरे साइट वाले तरवाजे को खोल ले की कोशिश कर रहा था पर तब भी वहाँ पर वही लड़की आ जाती है जिसने पहले भी विक्टर पर अटेक किया था और उन दोनों में जबरदस फाइट होने लगती है दूसरी तरफ नेट और फ्रेजर पानी में फस कए थे और वहाँ पर बेहोश होने वाले थे विक्टर उस लड़की को मार कर बेहोश कर देता है और जल्दी से उस दरवाजे में चावि को लगा देता है इसके बाद नेट और फ्रेजर बच जाते हैं और सेफली उस दरवाजे से बाहर आ जाते हैं अब बारी थी फाइनल दरवाजे पर जाने की लेकिन गोई भी यह नहीं जानता था कि उस दरवाजे को कैसे ओपन करना है विक्टर बाहर खड़ा एक होल में से उन दोनों को देख रहा था पर तब ही वहाँ पर नेट अपना दिमाग इस्तमाल करता है वो फ्रेजर से कहता है कि जाओ और विक्टर से दूसरी चाबी लेकर आओ लेकिन विक्टर उन दोनों पर ट्रस्ट नहीं करता और दूसरी चाबी देने से इंकार कर देता है लेकिन थोड़ी ही तेर बाद विक्टर उस चाबी को दे देता है क्योंकि उसके पास कोई और आप्शन नहीं था नेट देखता है कि उस दरवाजे पर एक सिंबल बना हुआ था नेट जब उन दोनों की इसको मर्च करता है तो वो ही सिंबल बन जाता है जो उस दरवाजे पर बना हुआ था जिसकी वज़ा से वो लोग अब उस दरवाजे को भी खोल लेते हैं जब वो उस दरवाजे के अंदर एंडर होते हैं तो एंडर होते ही उन्हें तीन बड़े-बड़े पॉट दिखाई देते हैं दूसरी दरफ विक्टर नेट से बार-बार पोच रहा था कि खजाना मिला या नहीं नेट फ्रीजर को उपर करता है ये देखने के लिए के उन बार्ट्स में क्या है फ्रीजर जब देखती है तो उन बार्ट्स में तो बहुत सारा निमक था इसका मतलब ये था कि यहां पर कोई भी खजाना नहीं था तब ही वो तीनों पॉर्ट्स अचानक से तूट जाते हैं वो देखते हैं कि उन में से एक मैप निकलता है और यही मैप ही उस खजाने तक जाने का रियल मैप था अब जब नेट मैप को देख रहा था तब यह फ्रेजर उस पर गन पॉइंट कर देती है वो कहती है कि तुम्हें क्या लगता है विक्टर ने तुम्हें सब को सच बताया है वो गन को नेट के सर पर मारती है और उसको मार कर पेहोश कर देती है उस मैप को लेकर वहाँ से चली जाती है और जाते जाते उन कीस को भी ले जाती है इसके बाद विक्टर नेट के पास आता है वो देखता है कि नेट पे होश है जब नेट को होश आता है तो उन दोनों को पता चलता है कि फ्रेजर उनको धोका देकर भाग चुकी है NET को जब होश आता है तो वो VOOKTOR से पूछता है कि मेरा भाई कहाँ पर है और तुमने मुझसे क्या चुपाया है अब VOOKTOR उसको बताता है कि मैं और तुम्हारा भाई बहुत साल पहले ख़जाना ढूड़ने के लिए निकले थे जिसके लिए हमें एक बुक को चुराना था मकर हमने उस बुक को तो चुरा लिया इसके बाद जब हम वापिस आने लगे तो मोर काड़ा के लोगों ने हम पर फायर कर दिया उस फायरिंग में तुम्हारे भाई को एक बुलिट लगे जिसके वचा से उसकी तैथ हो गई यह सुनकर नेट बहुत सब्सक्राइब बहुत जाता है वो रोने लगता है कि उसके मरने के बाद तुम उसके ड्रीम को पूरा करो नेट विक्टर से कहता है कि ठीक है मैं उस खजाने तक अपने भाई के लिए जरूर चाओंगा इसके बाद हम दोनों के रास्ते अलग अलग होंगे इसके बाद हम फ्रेजर को ब्रेट और उसके बास के साथ देखते हैं यानि के फ्रेजर इन दोनों के लिए काम कर रही थी अब जो ब्रेट का बास था वो ब्रेट से कहता है कि आज के बाद तुम फ्रेजर के अंडर काम करोगी और इसके बाद प्रेट का बास अपने पूरे टीम को लेकर खजाने की तलाश में प्लेन में बैट कर निकल जाते हैं और वो अपने साथ जरूरत के सामान को भी ले लेते हैं प्लेन में बैठा प्रेट का बास सब्चे यही कह रहा था कि वो खजाना मेरा था और वो कई साल पहले मेरे खांदान से गुम हो गया था लेकिन तब ही प्रेट अचानक से आकर पीछे से अपने बास का गला कार देती है बास का मारने के बाद फ्रेजर अब ये समझ आती है कि ये उसको भी मार देगी इसलिए वो अपनी चान बचाने के लिए प्लेंज में जो कार थी उसमें चुप जाती है इस पर प्रेट अपने आत्मियों से कहती है कि फ्रेजर तुमें चैसे ही नजर आए तुम उसको फॉरण से फायर कर देना अब वो लोग फ्रेजर को वहाँ पर ढूनी रहे थे तब ही हम नेट और विक्टर को देखते हैं जो एक कार के टिकी में चुप कर उस प्लेंज में आ गए थे अब जब वो सभी लोग फ्रेजर को ढून रहे थे इस बात का फायदा उठा कर नेट और विक्टर उस मैप को चुरा लेते हैं इसके बार ब्रेट और फ्रेजर में भी फायरिंग साटो चाती है वो एक दूसरे पर फायर कर रही होती है विक्टर नेट से कहता है कि हमें मैप मिल चुका है इसलिए हमें चल्दी से पेराशूट लेकर यहां से जाना होगा यहां पर विक्टर पेराशूट लेकर चंप मार देता है मगर नेट वहीं पर रुक जाता है और ब्रेट से कहता है कि तुमने मेरे भाई को मारा था वो वहाँ के सभी कार्गों को पेराशुट से टैच करकर खोल देता है जिससे कि प्लेन का सारा समान बाहर किरने लगता है वहाँ पर प्रेट के लोग नेट और विक्टर पर फायर करने लगते हैं तब ही वहाँ पर नेट का पाओ कार्गों में लगी बेल्ट में फस जाता है और वो उस समान के साथ ही बाहर हवा में उड़ने लगता है लेकिन वो बहुत साथ कोशिश करने के बाद दुपारा से प्लेन में आ जाता है तब ही वहाँ पर फ्रेजर एक बड़े सी कार को लेकर प्लेन से जम्प करने वाली थी वहाँ पर नेट भी खड़ा था अब कार के साथ दुपारा से नेट भी नीचे किर जाता है अब जब वो दोनों नीचे किर रहे थे तब ही फ्रेजर नेट से कहती है कि चल्दी से पैराशूट खोलो लेकिन यहाँ पर तो नेट ने कोई पैराशूट लिया ही नहीं था अब वो दोनों हवा में ही उड़ रहे थे अगर तब ही चल्दी से नेट एक कारगो के पैराशूट को ओपन करता है और वो दोनों उस कारगो पर चले जाते है उस पैराशूट पर जाने के बाद वो दोनों समंदर पर लैंड करते है अब वो लोग एक बीच पर पहुँच गए थे वहाँ पर पहुचने के बाद वो एक होटल में स्टे करते है उस होटल में जाने के बाद वो दोनों मैप को समझने की कोशिश करते है लेकिन यहाँ पर फ्रेजर को तो कुछ भी समझ नहीं आती और वो अराम से जाकर सोच आती है लेकिन नेट यहाँ पर पूरी रात मेहनत करता है और उस मैप को समझ लेता है और कुछ नोट्स भी बना लेता है जब सुभा फ्रेसर उठती है तो वो देखती है कि नेट ने मैप को समझ कर नोट्स भी बना लिये हैं और वो यहाँ पर दुबारा से चला के दिखाती है, वो उस नोट को ले कर खजाने के लिए निकल जाती है, नेट जब सुबा उठता है तो वो देखता है कि वहाँ से नोट काइब है, और ये देखकर वो मुसको राने लगता है, दरासल नेट ने उस नोट पर गलत लोकेशन को मेंचन किया था, और जो रियल लोकेशन थी, वो नेट के पास ही थी, नेक्स दी में हम देखते हैं कि नेट एक बोट में उस लोकेशन पर पहुँचाता है, जो एक आइलेंड की कुफा में था, वही पर दूसरे तरफ प्रट ने भी नेट पर नज़र रखी हुई थी, वही पर नेट पानी में जम करकर स्विम करकर उस गुफा तक पहुँचाता है, जहां पर वो दो बहुत बड़ी बड़ी शीप्स को देखता है, जिसको ढूनते हुए ना जाने कितने लोगों ने अपनी जान को गवाया था, उस शीप के चप नेट अंदर जाता है तो वहा से कहता है कि क्या तुम भूल गए तुमेंने तो मुझे अपने जीपिया से कनेक्ट हिया था, अब जब वो दोनों मिलकर उस खजाने को देखी रहे थे तब ही वहां पर ब्रट भी अपने लोगों के साथ आ जाती है, उन लोगों को देखकर नेट और विक्टर दोनों छु को ही हाइचेक करने का प्लैन बनाते हैं, वो वहां पर शिप के फ्रंट पर आते हैं और वहां पर सभी गार्ट से फाइट करने लगते हैं, यहां पर नेट पी सभी गार्ट को खूब मार रहा था, वो गार्ट को पानी में नीचे फैंक देते हैं, अब एक एक गार्ट को मा यहां पर प्रेट तो उसके पीछे ही पढ़ गयी थी इसके बाद ढकी के लोग ने-ट के शिप पर आ जाते हैं वह सब भी लोग नेट से फाइट कर रहे थे लुए अडरने थी वाली थी फोराने धैन से Brett के helicopter पर attack कर देता है जिससे उसका helicopter destroy हो जाता है और तभी उसका ship भी एक पहाड़ी से टकड़ाता है और पूरी थरह से destroy हो जाता है मगर Brett वहाँ से बच जाती है और अब वो net के ship पर jump करती है वो net से कहती है कि जो मेरा नहीं हो सकता वो किसी का भी नहीं हो सकता और इतना बोल कर वो ship के एंचर को सुमंदर में भैक देती है जिसकी वचा से ship और helicopter आगे नहीं बढ़ पाते और विक्टर का सोने से भरा हुआ bag भी नीचे गिरने लगता है वो अपने helicopter को autopilot करकर उस bag को बचाने जाता है उधर नीचे ship पर bread और net की आपस में fight हो रही थी net up किसी तरह से बचते बचाते helicopter पर चलने की कोशिश करता है और उसके पीछे bread भी आ रही थी विक्टर यहाँ पर gold से भरे हुए bag को sacrifice कर देता है वो bread पर दे कर मारता है जिसके बाद bread पानी में चाकर गिरती है bread के उपर गिर जाती है जिसकी वजह से अब उसकी death हो जाती है और वो ship वही पर टूट कर देखने लगती है net विक्टर से कहता है कि हम ये gold अभी भी हासिल कर सकते है लेकिन विक्टर उसको मना कर देता है वो कहता है कि अब ये सारा sona comment का हो चुका है और वो लोग उसे लेने के लिए आ रही है जिसके बाद विक्टर दुखी होकर हेलिकॉप्टर चलाने लगता है तो net उससे कहता है कि दुखी मत हो और फिर वो एक एक कर कर gold को अपनी pocket से निकालने लगता है और वो दोनों खुशी खुशी चाने लगते है मोवी के लास में हम देखते हैं कि एक motor boat net और विक्टर का पीछा कर रही है जो के कोई और नहीं बलके Fraser ही थी जिसको net ने बेवकुफ बना दिया था हम देखते हैं कि net का भाई अभी भी जिन्दा था जो के एक जेल में बन था और इसके साथ ये मुवी यहीं पर एड़ हो जाती है